लगबग 22 संसोधन के अनुरूप सारी सक्तिया उनको दे दी गई है 3700 करोड रुपया जाएगा, 700 करोड चला गया है, 1500 करोड और जाएगा और 1500 करोड ये डिसंबर के पहले पहुँच जाएगा, वहाँ से सर्टिफिकेट आने के बाद दूसरे चरह के चुनाव भी तहसिल पंचायद जिला पंचायद के भी अभी शुरू करें इनकी ट्रेनिंग भी हुए हर गाउं में जाकर अधिकारियों ने उनको मानेवर ट्रेनिंग देने का भी काम किया है और मैं मानता हूँ कि इससे बहुत बड़ा फर्क पर जिबाला है पत्थर कौन उठाता था शिर्मन पत्थर वो गाउं का बच्चा उठाता था इसके आद में थोड़े रूपिय पकड़ा देती तो उसको मालूम भी नहीं था मैं क्यूं पत्थर उठाता पुलिस ने कई पकड़े हुए बच्चों से इंट्रोगेशन इनको विचारे को ये भी मालूम नहीं घाटी के बच्चों को कि ये क्यूं पत्थर माले अगर तक्रीरे की जाती थी पैसा दिया जाता था आज गाओं में जो पैसा साइटी सो करोड रूपया पहुँचेगा गाओं के अंदर विकास होगा रोजगारी पहुचेगी गाओं का विकास वो स्वेम तई कर पाएंगे मुझे लगता है कि इससे भी लॉइन ओडर कंट्रोल करने में बहुत बड़ा फाइदा होगा माने सभापती मोदे सेना ने 45 सद्वावना विद्धाले खोले हैं CRPF ने हेल्थ हेल्प लाइंग खोली है 17 विद्धाले CRPF ने भी खोले हैं BASF ने भी खोले हैं और व्यक्ति प्रतिवा पोशन में बहुत सारे बच्चों को हमने आगे ले जाने का कार्श अंत में मैं मा समीर समर्शया बहुत पुरानी है एक ही प्रकार की सोच से हम इसको आज तक सुनते आएं इसको आज तक टैकल करते आएं और अगर समस्या 47 से लेकर 2019 तक समाप्त नहीं हुई तो मुझे लगता है नए नजर्य की जरूर्यत है नए सोच की जरूर्यत है कब तक उसी रास्ते पर चलेंगे विकास करने से किसी को परहेज नहीं है कि गाटी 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 करते गाटी हमारी है जितना गाटी के प्रतिविक भाव गुलाम नभी साब का है उतना ही साइद उत्से अधिक भाव मेरे मन में भी है माने वर इसमें कोई किसी को संदे नहीं रखना चा उनकी उद्वगती चाहते हैं उनके घर में बीजली सोचा ले गैस पहुचाना चाहते हैं हुआ कि पड़ाई लिखाई चाहते हैं उनको भी हिंदूस्तान के बागी इस्सों की तरफ आगे बढ़े वह चाहते हैं अब जहां तक तेरिस्ट का सवाल है जो भारत के साथ कस्मीर के जुराव को स्विकार नहीं कर सकते भारत के सम्विधान को मानते नहीं है मैं मानता हूं मानुबर उनके लिए इस सरकार की योजना में कोई जगे नहीं है उन पर कठोड़ता भी होगी उनको कठीमाई या भी और एक प्रोच जब तक हम नहीं लेंगे हम इस समस्या को मानेवर समाप नहीं कर पाएंगे और इसलिए मेरा सभी से अनुरोध है कि जो हम एक्स्टेंशन लेकर आये हैं कुपिया इसको पीछे से सरकार चलाने का हटकंडा मत समझे मैं बड़ी विनम रता से आपको कहना चाहता हूं कि भारतिय जनता पाटी आज इसका आतार इसका फैला बहुत बड़ा है कोई एक करवेशन का जो विदेख है वो और राष्टरपती साचन को बनाने का प्रस्ताव दोनों को सरवानों मत से सदन प्रारीद करे इतनी विननती करकर वार्ट राट।